Hello everyone, welcome to free study. So start करेंगे मई 2020 ARANT AFFAIRS का कंपाइलेशन एंड हम जून 2019 से अप्रैल 2020 तक सभी ARANT AFFAIRS का कंपाइलेशन कर चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाकर सभी वीडियोस देख सकते हैं। इस पीडीएफ के अंदर भी 180 पेजेस हैं। सो अगेन हमारा टारगेट 30 पेजेस पर डे का ही रहेगा। सो 6 डेज़ के अंदर हम इसको कर लेंगे। एक बात और, हमने योजना की जो वीडियोस थी वो भी बनानी शुरू की थी, बट वो मैंने इसीलिए रोक दी क्योंकि आई वॉज वेटिंग कि जो एग्ज़ाम है वो कब होगा। एंड आप सभी को पता होगा कि अब जो एग्ज़ाम है वो 4 अक्टूबर 2019 को है। सो, हमारे पास अराउंड मीन्स uh, चार महीने से कोई दो तीन दिन ही कम बचे हैं। सो, मैं आपको योजना भी पूरा कराऊँगी एंड ये भी पूरा कराऊँगी। सो, मई का पहले हम करेंगे एंड उसके बाद आपको योजना की भी जो कंपाइलेशन है वो मिलनी शुरू हो जाएगी। सो, चैनल के साथ आप बने रहें, न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लें एंड वीडियोस को शेयर भी ज़रूर करें। सो मई 2020 का हम करेंगे। ये इनसाइट्स आईएएस के ARANT AFFAIRS का कंपाइलेशन है, इसे आप भी चाहें तो चैनल से भी पढ़ सकते हैं एंड इसके साथ साथ आप इसे वेबसाइट से डाउनलोड कर लें एंड मेरी वीडियो सुने एंड इसको रीड करते रहें, आपका बहुत काम आसान हो जाएगा। थोड़े रनिंग नोट्स ज़रूर बना लें, लास्ट टाइम पे बहुत काम आएँगे क्योंकि पूरा कंपाइलेशन रिवाइज करना is not possible. So G S one ये टेबल ऑफ कंटेंट्स हैं, ये हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि जैसे जैसे मैं आपको पढ़ाती जाऊंगी तो वहीं पे हम कंटेंट सभी कवर कर लेंगे। सो इसमें हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। सो ये ध्यान रखिए 4 अक्टूबर को पेपर है एंड काफ़ी लोग जिन्होंने जो फॉर्म था वो ऐसे ही भर दिया था, सो उनको काफ़ी हेल्प मिलेगी। एंड जिन्होंने देखिए मेहनत भी की लेकिन फिर भी लग रहा था कि हाँ थोड़ी सी मेहनत और की जा सकती है, थोड़ा सा रिवीजन और देने की ज़रूरत है, सो एक गोल्डन चांस है। एंड आज से ही, अभी से ही आप ऐसे ही प्रिपेयर करें जैसे कि एग्ज़ाम जो हो वो आपका आने ही वाला है, जैसे 4 अक्टूबर को है तो 4 महीने सोच कर ना करें, ये सोच कर करें कि हमें जो है हर सब्जेक्ट की रिवीजन कम से कम 5 से 6 टाइम्स करनी है। तो अपना टाइम टेबल इस हिसाब से बना लें तो आपका एक भी दिन वेस्ट नहीं होगा। जी एस वन से हम शुरू करेंगे गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर से। इंडियन कल्चर के इसके अंदर कुछ सैलिएंट एस्पेक्ट्स देखेंगे, art forms, literature and architecture from ancient to modern times. तो national gallery of modern art जो है वो एक वर्चुअल टूर ऑर्गेनाइज करने जा रहा है जिसका टाइटल है Gurudev journey of the maestro through his visual vocabulary. Seventh May 2020 से ये स्टार्ट हुआ था एंड क्योंकि ये हम जून में पढ़ रहे हैं क्योंकि इनकी वन फिफ्टी नाइन्थ बर्थ एनिवर्सरी थी, किसकी? रविंद्रनाथ टैगोर की। नाउ रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव कहा जाता था क्योंकि ये एक फैमिली के अंदर तो खैर बॉर्न हुए थे, लेकिन क्यों गुरुदेव कहा जाता था तो इनके कुछ काम देखते हैं हम। ये राइटर हैं, पोइट हैं, पोइट थे, प्ले राइट हैं, थे भी बोल सकते हैं, हैं भी बोल सकते हैं। सो हम उस चीज़ के ऊपर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे। फिलोसोफर भी रहे ये, एस्थेटिशियन भी रहे, म्यूजिक, म्यूज़िक कंपोजर भी रहे, कोरियोग्राफर भी रहे एंड इन्होंने एक यूनिक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी फाउंड की, that is Vishwa Bharati, and ये एक पेंटर भी रहे। इन्होंने शुरुआत की थी जब ये आठ साल के ही थे तो इन्होंने पोइट्री, पोएम लिखना शुरू कर दिया था एंड जब ये सोलह साल के थे तो इन्होंने अपना पहला कलेक्शन ऑफ पोएम्स इशू किया, जिसका जो कलेक्शन था उसका नाम था भनु सिम्हा। ओके, हो सकता है एक दो प्रोनाउंसिएशन जो हो वो थोड़ी सी अलग कर दूं मैं, या फिर हो सकता है जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन हो वो कुछ और हो, सो उसको आप थोड़ा सा ज़रूर इग्नोर करें एंड मैं आपसे यही उम्मीद करती हूँ कि आप उसके ऊपर ज़्यादा फोकस ना करके कंटेंट पर फोकस करेंगे। He had spoken at the World Parliament for Religions in the years 1929 and 1937. तो उन्नीस सौ उनतीस में एंड उन्नीस सौ सैंतीस में इन्होंने भाषण भी दिया था। कहाँ दिया था? वर्ल्ड पार्लियामेंट में दिया था। किसके लिए दिया था? धर्म के लिए दिया था। नेशनल एंथम इन्होंने लिखी, इंडिया की भी, बांग्लादेश की भी, and he left his imprint on art and एक रोल इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट निभाया अपनी प्रैक्टिसेस को ट्रांसफॉर्म करने में एंड मॉडर्निज्म के अंदर कन्वर्ट करने के लिए। 1928 से 1940 तक इन्होंने 2000 से भी ज़्यादा इमेजेस को पेंट किया and a one important thing, इन्होंने कभी भी अपनी पेंटिंग्स को कोई टाइटल नहीं दिया। यूरोपियन आर्ट में एक्सप्रेशनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट होता है एंड एंशिएंट कल्चर का जो प्रिमिटिव आर्ट था तो ये यूरोपियन के एक्सप्रेशनिज्म से एंड एंशिएंट कल्चर के प्रिमिटिव आर्ट से दोनों से ही इंस्पायर्ड थे। 1913 में वो पहले इंडियन थे जिन्हें नोबेल प्राइज़ मिला लिटरेचर में अपने नोवेल गीतांजलि के लिए। फ्रीडम स्ट्रगल में इनका क्या रोल रहा? इन्होंने ब्रिटिश इम्पेरियलिज्म को डिनाउंस किया जबकि वो फुली सपोर्ट नहीं करते थे एंड गांधी जी के साथ इनकी जो सहमति थी वो भी नहीं बन पाई थी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पर। इन्होंने देखा कि ब्रिटिश रूल जो है वो एक सिम्टम है सिकनेस का, सोशल डिसीज़ का एंड अपनी राइटिंग्स में इन्होंने इंडियन नेशनलिस्ट के लिए सपोर्ट भी दिया। रविन्द्रनाथ टैगोर ने सॉन्ग लिखा बांग्लार माटी बांग्लार जोल, means soil of Bengal and water of Bengal, ताकि जो बंगाल की पॉपुलेशन है उसको एक साथ किया जा सके, because as we all know कि 1905 में बंगाल पार्टीशन हुआ था। इन्होंने अमर सोनार बांग्ला भी लिखा ताकि फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म आए। राखी उत्सव भी स्टार्ट किया ताकि हिंदू एंड मुस्लिम कम्युनिटीज़ जो हैं वो कलरफुल थ्रेड्स एक दूसरे के हाथों पर बांधें। एंड टैगोर ने रिजेक्ट कर दिया वॉयलेंस जो ब्रिटिश करते थे एंड जो नाइटहुड जो उनको उपाधि मिली थी वो भी उन्होंने वापस कर दी थी। इन्हें लॉर्ड हार्डिंग ने दी थी 1915 में, लेकिन 1919 में जब अमृतसर मैसेक्र हुआ था, जलियांवाला बाग, तो ब्रिटिशर्स ने जो थे 1526 जो अनआर्म्ड इंडियन सिटीजन्स थे उनको मार दिया था, तो तब इन्होंने अपनी उपाधि वापस कर दी थी। जो टैगोर्स के बिलीफ्स थे एंड जो वर्क था वो यही था कि anti colonialism can not simply be achieved by rejecting, mean सिर्फ आप चीज़ों को रिजेक्ट करने से एंटी कॉलोनियलिज्म नहीं हो सकते, बल्कि आपको सभी बेस्ट एस्पेक्ट्स देखने होंगे वेस्टर्न कल्चर के भी into the best of Indian culture. Now what freedom meant for Tagore? तो फ्रीडम का सिर्फ मतलब पॉलिटिकल फ्रीडम नहीं था, ट्रू फ्रीडम वही है जब आप ट्रूथफुल हो सकें, सच बोल सकें एंड बिना अपनी वर्थ को खोए हुए। सो, ये कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इनको आप ज़रूर देख लें, जैसे कि मेंस के भी ज़रूर देख लें, प्रीलिम्स के अंदर की टैगोर की पेंटिंग्स का एसेंस क्या है, इन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि क्यों वापस की, ओके। सो इनको आप ज़रूर देख लें एक बार। Now we will read about Maharana Pratap. तो महाराणा प्रताप 9 मई, तो प्रताप में पी आता है एंड पी को आप हल्का सा थोड़ा सा ये जो 9 है अगर आप इसको इस वाले डंडे को इधर कर देंगे तो ये आपको ध्यान रह जाएगा कि 9 मई को महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। ये 13वें राजपूत किंग थे मेवाड़ के। महाराणा प्रताप 1540 में इनका जन्म हुआ एंड पंद्रह सौ सत्तानवे में 1907 में जब इनकी एज 56 थी तब इनकी डेथ हो गई। बैटल ऑफ हल्दी घाटी के लिए जाने जाते हैं, इनमें इन्होंने अपनी बहुत ब्रेवरी दिखाई। बैटल ऑफ हल्दी घाटी पंद्रह सौ छिहत्तर फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स में हुई थी महाराणा के बीच में एंड अकबर के जो मानसिंह थे ऑफ आमेर उनके बीच में, ठीक है। तो इसको आमेर कहते हैं वैसे तो। जो राणा के फोर्सेस थे उनको छः घंटे में ही हरा दिया गया था, लेकिन मुगल्स इनको पकड़ नहीं पाए थे। तो महाराणा महाराणा जो प्रताप थे उन्होंने दोबारा से अपनी फोर्सेस को इकट्ठा किया, लड़े मुगल्स के खिलाफ एंड छः साल के बाद ये दोबारा आए लड़ने के लिए 1582 में, लेकिन दोबारा से हार गए। And having facing a terrible defeat Akbar stopped his military campaigns against Mewar after the battle. तो उसके बाद जो अकबर थे उन्होंने अपनी जो मिलिट्री कैंपेन्स थे वो रोक दिए थे। तो रान देखिए अभी because Rajasthan का जो ACCORENT AFFAIRS है उसके अंदर भी ये बहुत ज़्यादा आता है, तो इसके ऊपर ना आ, मतलब क्लियर नहीं है। कई बुक में ये लिखा हुआ है कि अकबर जीते थे, कई बुक में ये लिखा हुआ है कि महाराणा प्रताप जीते थे, लेकिन आप यही वाला फैक्ट यूज़ करें कि जो महाराणा प्रताप थे वो हार गए थे एंड उसके बाद जो था अकबर ने अपनी जो मिलिट्री कैंपेन्स थे वो रोक दिए थे। तो राणा प्रताप का जो डिफाइंस था of the mighty Mughal empire, तो ऑलमोस्ट अलोन एंड अनएडेड, क्योंकि इनकी राजपूत स्टेट्स ने मदद नहीं की थी, तो इन्होंने Rajput valour and the spirit जो है सेल्फ सेक्रीफाइस का, इसको सामने लेके आए एंड इनके जो मेथड्स थे स्पोरेडिक वॉरफेयर के, वो बाद में मलिक अंबर ने भी मीन्स एलेबोरेट किए, जो कि एक डेक्कन के जनरल थे, एंड शिवाजी महाराज ने भी उन्हें यूज़ किया। तो ये आप बैटल ऑफ हल्दी घाटी देखें, रीजंस क्या हैं, ग्रुप्स क्या थे, अकबर का रेन क्या था। Okay, now Konark sun temple. तो कोणार्क सन टेम्पल जो ministry of new and renewable energy है, उन्होंने डिसाइड किया है कि वो कंप्लीट सोलराइजेशन करेंगे उड़ीसा के कोणार्क सन टेम्पल का एंड कोणार्क टाउन का। तो 10 megawatt grid connected solar project बनाएंगे। सोलर ऑफ ग्रिड एप्लीकेशंस वहाँ पे होंगी, जैसे कि solar trees, solar drinking water kiosk, off grid solar power plants with battery storage etcetera. जो ये प्रोजेक्ट है ये 100% सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस सपोर्ट देगा, 25 करोड़ का गवर्नमेंट देगी through ministry of new and renewable energy. Now इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट किया जाएगा Orissa renewable energy development agency के द्वारा, दैट इज ओरेडा, एंड ये सभी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट करेगा। तो थोड़ा सा कोणार्क टेम्पल के बारे में भी जान लेते हैं। 13वीं शताब्दी के अंदर ये बना था। सन गॉड का एक गिगेंटिक चैरियट रथ है जिसके अंदर 12 पेयर्स ऑफ व्हील्स हैं जिसे 7 हॉर्सेस पुल कर रहे हैं। किंग नरसिंह देव ने इन्हें बनाया था, नरसिंह देव फर्स्ट ने, जो कि गंगा डायनेस्टी के ग्रेट रूलर थे। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी ये टेम्पल इंक्लूडेड है 1984 में। इस टेम्पल के अंदर आपको Kalinga architecture, heritage, exotic beach देखने को मिलेगी, नेचुरल ब्यूटी देखने को मिलेगी एंड इसे प्रोटेक्ट भी किया जा रहा है under the national framework of India. And कौन इसे प्रोटेक्ट कर रहा है? Ancient monuments and archaeological sites and remains act 1958 and its rules 1959। जो कोणार्क है ये उड़ीसा के गोल्डन ट्रायंगल का थर्ड लिंक है, क्योंकि एक लिंक है आपका जगन्नाथपुरी, दूसरा लिंक है आपका भुवनेश्वर जो कि कैपिटल सिटी भी है उड़ीसा का, एंड थर्ड लिंक है उड़ीसा गोल्डन टेम्पल। तो ये जो टेम्पल है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट 1984 में इसको शामिल कर लिया गया था। इसके अंदर Kalinga architecture, heritage, exotic beach and आपको नेचुरल ब्यूटी देखने को मिलेगी। ओके, सो ये सब हम पढ़ चुके हैं एंड ये ध्यान रखिएगा उड़ीसा के गोल्डन ट्रायंगल का ये थर्ड लिंक है। पहला है आपका जगन्नाथपुरी, दूसरा है भुवनेश्वर जो कि कैपिटल सिटी है उड़ीसा का, एंड इस कैपिटल को ब्लैक पगोडा भी कहा जाता है क्योंकि इसका कलर बहुत डार्क है। एंड ये एक नेविगेशनल लैंडमार्क की तरह यूज़ करते थे जो पुराने टाइम में जो सेलर्स थे टू उड़ीसा। एंड जो जगन्नाथ टेम्पल है उसे वाइट पगोड़ा कहा जाता है। ये एक मेजर पिलग्रिमेज साइट है हिंदूज़ के लिए जो कि हर साल यहाँ पर इकट्ठा होते हैं फरवरी के मंथ में for Chandrabhaga Mela. Now we will read about Ram Kinkar Baij. तो minister of ministry of culture, national gallery of modern art, जो अभी हमने रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में भी पढ़ा था, उन्होंने वर्चुअल टूर जो है वो टाइटल किया that is named Ram Kinkar Baij, जो कि जर्नी है कि किस तरीके से साइलेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो सकती है, एक्सप्रेशंस हो सकती है।
एंड राम किंकर बाइज के लिए। तो ये कौन थे? ये 1906 टू 1980 इनका बर्थ एंड डेथ रेट है, ये मीन्स ईयर है। सेमिनल आर्टिस्ट हैं मॉडर्न इंडिया के, आइकॉनिक स्कल्प्टर हैं, पेंटर हैं, ग्राफिक आर्टिस्ट हैं। इनका जन्म बंकूरा वेस्ट बंगाल में हुआ। 1925 में ये काल भवन गए, जो कि एक आर्ट स्कूल है शांति निकेतन के अंदर। एंड इन्होंने नंदलाल बोस, नंदलाल बोस अगर आपने देखा हो लक्ष्मीकांत पॉलिटिकल चैप्टर, तो वहाँ वहाँ से भी आप इसको रिलेट कर सकते हैं। So along with Nandlal Bose and Binodbihari Mukherjee, इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया शांति निकेतन को एक इंपॉर्टेंट सेंटर बनाने के लिए for modern art in pre independent India. Now contributions to modern art, तो इन्होंने काफ़ी सारे आइडियम्स जो मुहावरे हैं यूरोपियन मॉडर्न विजुअल लैंग्वेज के वो यूज़ किए, बट अगेन ये इंडियन जो इथोज हैं उनके साथ ही कनेक्टेड रहे। एंड इन्होंने रेस्टलेसली एक्सपेरिमेंट किया अलग अलग फॉर्म से, moving freely moving freely from figurative to abstract and back to figurative. तो पहले फिगर से शुरू किया, फिर एब्स्ट्रैक्ट पर गए, फिर वापस फिगर्स पे आ गए। तो इनका जो थीम है वो ह्यूमनिज्म से रिलेटेड एंड किस तरीके से मैन एंड नेचर का रिलेशनशिप होता है उसको सिंबलाइज करता है। इनकी अगर आप पेंटिंग्स देखेंगे, स्कल्पचर्स देखेंगे, तो इन्होंने न्यू न्यू मटेरियल्स भी यूज़ किए हैं। जो इनका यूज़ है अनकन्वेंशनल मटेरियल का, जैसे कि सीमेंट कंक्रीट को यूज़ करना for his monumental public sculptures, वो एक न्यू प्रेसिडेंट साबित हुआ for art practices. Awards and honours देख लेते हैं। इन्होंने Salon des Realités Nouvelles in 1950 में पार्टिसिपेट किया, सैलोन डे माई इन 1951 में पार्टिसिपेट किया। 1970 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन्हें पद्म भूषण अवार्ड दिया। 1976 में इनको फेलो बनाया गया ऑफ ललित कला अकेडमी। 1976 में इन्हें डॉक्टरल डिग्री मिली देसी कोटम की बाय विश्व भारती एंड 1979 में एक ऑनररी आपका D literature by Rabindra Bharati university. Okay, now we will read about Purandar Das. तो department of archaeology, heritage and museum जो है वो काफ़ी जल्दी रिसर्च वर्क करने जा रहे हैं एट केशवपुर इन अरग ग्राम पंचायत ऑफ तीर्थली तालुक, ताकि जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं उनको एक्सप्लोर किया जा सके एंड जो स्पेक्यूलेशंस हैं कि पुरंदर दास का जन्म कहाँ हुआ वो ख़त्म की जा सके, क्योंकि काफ़ी सारी स्पेक्यूलेशंस हैं कि ये जो पितामह हैं कर्नाटक म्यूज़िक के, इनका जन्म कहाँ हुआ। एंड एक्सपर्ट कमेटी भी बैठाई गई कन्नड़ यूनिवर्सिटी हम्पी के अंदर एंड उन्होंने यही कंक्लूजन निकाला कि एक छोटा सा गांव है शेमपुरा या केशेमपुरा Keshavpur at Arag Hobli in Thirthahalli taluk of Shivamogga district in Karnataka.
कमेटी ने इनफ एविडेंस भी फाइंड किए कि यही वो प्लेस है जो कि मेजर प्रोविंस भी रहा विजयनगर एम्पायर का, जो कि बर्थ प्लेस है इन संत इन संत का। लेकिन कुछ लोगों का आर्ग्यूमेंट है कि इनका जन्म जो है वो पुरंदरगढ़ के अंदर हुआ, जो कि पुणे के पास है महाराष्ट्र में, एंड फाइनली ये सेटल हुए हम्पी के अंदर। पुरंदर दास 1484 से लेके 1564 हरिदास थे एंड डिवोटी थे लॉर्ड कृष्णा के, संत थे, वो डिसाइपल रहे माधव फिलोसफर सेंट व्यास तीर्थ के एंड कंटेम्प्रेरी रहे ग्रेट हरिदास कनक दास के भी। ये इन्होंने रिच म्यूजिकल स्ट्रीम्स को ब्लेंड किया, जैसे कि द्राविडियन एंड आर्यन म्यूजिक एक सिंगल स्ट्रीम में लेकर आए कर्नाटक के अंदर, तो डी और ए को इन्होंने ऐड करके सी बना दिया। एंड हरिदास ट्रेडिशन से पहले जो पुरंदर दास थे ये काफ़ी रिच मर्चेंट थे एंड इनको श्रीनिवास नायक भी कहा जाता था। नाउ इन्होंने इंडियन म्यूज़िक में भी काफ़ी सारा कंट्रीब्यूशन किया, जैसे कि ग्रेडर एक्सरसाइज, जैसे कि स्वरवलीज, अलंकार, इनको फॉर्मुलेट किया। एंड राग मया मल राग माया मला वगोला, जो कि फर्स्ट स्केल भी रहा एंड काफ़ी लोगों ने लर्न किया, आज भी फॉलो करते हैं। काफ़ी गीता सिंपल सॉन्ग भी इन्होंने कॉम्पोज किए एंड दास साहित्य भी इन्होंने कॉम्पोज किया, जो कि एक भक्ति मूवमेंट वोकलिस्ट भी रहा एंड एक म्यूज़िक स्कॉलर भी। कुछ इनके सोशल रिफॉर्म्स देख लेते हैं। काफ़ी जो इन्होंने प्रैक्टिसेस थी, एग्जिस्टिंग प्रैक्टिसेस थी, उन्हें रिफॉर्म करने की कोशिश की एंड सोशल रिफॉर्म एंड जो डिफेक्ट्स थे इन्होंने वो फाइंड किए एंड बताया कि complete self surrender and unadulterated love होना चाहिए टुवर्ड्स लॉर्ड कृष्णा, वही सुप्रीम है। जो इनकी फिलॉसफी थी भक्ति की पुरंदर दास के कॉम्पोजिशन में, वो इसेंशियल टीचिंग्स बताता है माधवन फिलॉसफी ऑफ वैष्णविज्म की। इन्होंने सॉन्ग्स के थ्रू कास्टिज्म के जो एविल्स हैं उनके खिलाफ लड़ाई की एंड इनका सॉन्ग है एक अवा कुला वदरेनु अवना दरेनु आत्मा भावा वरिदयदा मेले, जिसमें इन्होंने कहा कि किस तरीके से जो लोग हैं वो ह्यूमनिज्म के स्पिरिट को नहीं समझ रहे हैं, जहाँ पे कास्ट एंड स्टेटस की बात आ जाती है। पुरंदर दास के अकॉर्डिंग कोई इनइक्वालिटीज़ नहीं होती मैन एंड विमेन में, दोनों के पास सेम राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस हैं एवरीडे लाइफ के कंडक्ट के लिए, as well as conservation observation of piety. कुछ फोर्सफुल एक्सप्रेशंस भी किए, जैसे on untouchability which was dogging society. Now we will read about modern Indian history from the middle of 18th century until the present and significant events देखेंगे, personalities देखेंगे and कुछ issues भी देखेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे ट्रिब्यूट पे किया। 9 मई 1866 को इनका जन्म हुआ था। ये एक Indian political leader, social reformer रहे, महात्मा गांधी के पॉलिटिकल मेंटोर भी रहे एंड इन्होंने इंडियन को self rule and social reform के बारे में मीन्स कंपेनिंग की इन्होंने। एंड ये लीडर रहे moderate faction of Congress party के भी, जिन, जिन्होंने जो एडवोकेट करते थे कि रिफॉर्म्स लाइए एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के अंदर। कुछ कॉन्ट्रीब्यूशंस देखेंगे कि फ्रीडम मूवमेंट में इन्होंने क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस दी, तो बजट स्पीचेस दी एम्पेरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर, आर्टिकल्स जो थे इंग्लिश वीकली महारत के अंदर जो लिखे जाते थे। So he also served as a secretary of the Deccan Education Society and जब इन्हें चार्ज मिला बॉम्बे प्रोविंशियल कॉन्फ्रेंस का 1893 में, तो वो बॉम्बे यूनिवर्सिटी के सेनेट के तौर पर भी इलेक्ट हुए। आयरलैंड भी गए, आयरिश नेशनलिस्ट अल्फ्रेड वेब से भी इन्होंने मुलाकात की, जो कि as the president of INC in 1894। ये पुणे म्यूनिसिपैलिटी के मेंबर भी थे एंड दो बार प्रेसिडेंट भी रहे। गोखले जी ने कंटिन्यू सर्व किया ताकि जो पुअर हैं, जो डाउन ट्रोडन पीपल हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सके। ये एक डेली न्यूज़पेपर भी पब्लिश करते थे जिसका नाम था जनन प्रकाश। ये ध्यान रखिएगा, महारत इनका न्यूज़पेपर नहीं था, वह बाल गंगाधर तिलक का था। ओके, केसरी एंड महारत, ये ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ उसमें आर्टिकल्स लिखते थे Gopal Krishna Gokhale. Then council of India में ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में भी इलेक्ट हुए 1903 में। इन्हें अपॉइंट किया गया as the champion of the order of the Indian Empire in 1904 new year honours list. 1905 में इन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी भी फाउंड की, जहाँ पे इन्होंने ट्रेन किया पीपल को टू सेल्फलेस वर्कर्स ताकि कॉमन गुड के लिए काम किया जा सके। एंड ये प्रेसिडेंट भी बने आईएनसी के। एंड जो मॉर्ले मिंटो का रिफॉर्म्स है उसमें भी इन्होंने he was instrumental in the formation, जो कि बाद में लॉ भी बना था। एंड गोखले जो थे वो मेंटर थे मोहम्मद जिन्ना के भी एंड महात्मा गांधी के भी। एंड गांधी जी ने अपनी बुक में लिखा भी है Gokhale my political guru. Now we will read about Veer Savarkar, जिनके बारे में आपने काफ़ी कुछ न्यूज़ में भी देखा होगा। तो जो इनविटेशन है, सो, वीर सावरकर के बारे में पढ़ेंगे। एंड ये जो इनविटेशन है इसको एक्सटेंड किया है बृहत बेंगलुरु महानगर पालिका ने, जो कि इनॉग्रेशन करने जा रहे थे येलहंका फ्लाईओवर का। एंड एक पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी हो गई with the initial intimation indicating that it would be named after Hindutva dialogue ideologue V D Savarkar. तो वी डी वीर सावरकर कौन थे एंड इनका जन्म जो था वो 28 मई 1883 भागुर के अंदर हुआ था, जो कि महाराष्ट्र के नासिक में एक जगह है। एंड जब ये टीनेज मतलब यूथ थे, यंग थे, तो इन्होंने एक यूथ ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म की जिसका नाम था मित्र मेला। एंड इन्होंने फॉरेन गुड्स के खिलाफ लड़ाई की, मीन्स उसके खिलाफ लड़े, स्वदेशी का जो आइडिया था उसे प्रोपोगेट किया। 1905 में दशहरा पर इन्होंने सारे फॉरेन गुड्स जला दिए। अथिज्म को इन्होंने चैम्पियन, मीन्स उसमें ये बहुत ही मतलब चैम्पियन थे एंड रैशनैलिटी में। एंड इन्होंने जो हिंदू बिलीफ की जो ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग है उसको भी डिसअप्रूव कर दिया। एंड ये भी कहा कि जो काउ की वर्शिप है वो भी सुपरस्टिशियस है।
ये चाहते थे कि रत्नागिरी के अंदर पूरा जो अनटचेबिलिटी है वो ख़त्म हो जाए। हिंदू महासभा के ये प्रेसिडेंट भी रहे 1937 से 1943। एंड जब कांग्रेस मिनिस्टर्स ने रिज़ाइन किया ऑफर रेजिग्नेशन ऑन 22 अक्टूबर 1939, तो हिंदू महासभा इनकी लीडरशिप में इन्होंने कॉपरेट किया था मुस्लिम लीग के साथ, ताकि जो गवर्नमेंट है उसे फॉर्म किया जा सके। कहाँ कहाँ के प्रोविंसेस में, सिंध में, बंगाल में and north north west frontier province के अंदर। पुणे में इन्होंने अभिनव भारत सोसाइटी भी फाउंड की, स्वदेशी मूवमेंट में ये इन्वॉल्व थे जो कि हमने पहले भी देखा। तिलक की जो स्वराज पार्टी थी उसे भी इन्होंने ज्वाइन किया एंड फ्री इंडिया सोसाइटी को भी इन्होंने फाउंड किया। And he believed and advocated कि जो आर्म्स का यूज़ है to free India from the British, इसको यूज़ किया जाए एंड एक नेटवर्क क्रिएट किया इंडियंस का इंग्लैंड में इक्विप्ड विद वेपन्स। कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स देखेंगे, इनकी बुक का नाम ध्यान रखिएगा, the history of the war of Indian independence. इसमें इन्होंने गुरीला वॉरफेयर के बारे में लिखा है कि किस तरीके से जो गुरीला, आ, जो आपकी पद्धति होती है उसकी ट्रिक्स को कैसे यूज़ किया, आ, गया था 1857 की सिपाही म्यूटिनी के अंदर। ये जो बुक थी इसे ब्रिटिशर्स ने बैन कर दिया था, लेकिन जो मैडम भिकाजी कामा थी उन्होंने इस बुक को पब्लिश किया नीदरलैंड्स में, जर्मनी में एंड फ्रांस में, जो बाद में फिर इंडियन क्रांतिकारियों तक भी पहुंची। 1909 में इन्हें अरेस्ट कर लिया गया था क्योंकि इन्होंने, अ, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के बारे में अगेंस्ट में बोला था। एंड 2002 में जो आपका पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट है at Andaman and Nicobar islands, इसका नाम बदलकर वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी रखा गया था। तो ये एक modernist, nationalist and strong supporter थे सोशल रिफॉर्मर के। एंड इनकी जो मूवीज़ है should focus on the positives of the country, जो नेगेटिव्स है उनको साइड में करके एंड फोकस करना चाहिए पॉजिटिव साइड पर। एंड उनका जो प्रेसिडेंशियल एड्रेस था annual session of Hindu Mahasabha के अंदर जो कैलकाटा में हुआ था 1939 में, तो इन्होंने कहा था कि हिंदू एंड मुस्लिम्स को जो अपने हिस्टोरिकल डिफरेंसेस हैं उन्हें दफना देना चाहिए। एंड uh, इन्होंने कहा कि जो सपोर्ट कीजिए ताकि जो मॉडर्न मशीन है उसको welcome किया जा सके। इनकी मैगजीन के अंदर एक ऐसे भी लिखा गया था किर्लोस्कर मैगजीन के अंदर कि साइंटिफिक अप्रोच होनी चाहिए क्योंकि इंडिया जो है वो पीछे है यूरोप से, because superstition में विश्वास करते हैं, साइंस में नहीं। एंड uh, ये भी ध्यान रखिए कि इन्होंने ये भी कहा कि कोई भी सोशल रिफॉर्मर जो हार्मफुल सोशल प्रैक्टिसेस को, अ, जड़ से बाहर निकालने की कोशिश करता है, न्यू ट्रूथ्स को प्रीच करता है, एंड जो had first of all to compromise his popularity, जैसे कि जीसस को भी मार दिया गया था एंड बुद्धा का भी जो फेस है to face a murderous attack, Mohammad को भी मीन्स फ्ली करना पड़ा था, was injured in battle and was condemned as a traitor. तो उनके नेम से कंट्रोवर्सी हो गई एंड जो कुछ लोग हैं वो इनको ग्रेट रिवॉल्यूशनरीज मानते हैं, कुछ इन्हें communalist and right wing leader मानते हैं। तो जो कंट्रोवर्शियल पोजीशन है वो कंटिन्यू है to inform the current political debates. And ये टाइम है जब वाइडर सेट ऑफ स्कॉलर्स जो हैं वो सावरकर के आइडियाज़ के साथ इंगेज करें, इंक्लूडिंग द कंट्रोवर्शियल वंस।
Now we will read some history of the world eighteen century से टिल now. सो सबसे पहले देखेंगे पर्ल हार्बर अटैक के बारे में। तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जो कोरोना वायरस आउटब्रेक है उसने यूएस को बहुत ज़्यादा हिट किया है एज़ कंपेयर टू जो जापान ने बॉम्बिंग की थी पर्ल हार्बर की ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर सेकेंड या फिर नाइन इलेवन के जो टेरर अटैक्स थे, मीन्स फिंगर पॉइंट की एट चाइना। ऐसा क्यों कहा? क्योंकि central Chinese city of Wuhan के अंदर जब दिसंबर के अंदर जो कोरोना वायरस था वो आउटब्रेक हुआ, वहाँ पे उसकी वजह से 1.2 मिलियन अमेरिकन्स जो हैं वो इन्फेक्ट हैं एंड 73,000 से भी ज़्यादा मर गए हैं। पर्ल हार्बर के अंदर क्या हुआ था? तो 7 दिसंबर 1941 को अटैक हुआ था पर्ल पर्ल हार्बर के अंदर एंड ये one of the significant moments था वॉर का। इसमें बताया गया था कि यूएस के अंदर एंट्री हो चुकी है, ऑफिशियल एंट्री, एंड जिसकी वजह से न्यूक्लियर बॉम्ब्स भी वहाँ पर गिराए गए जापानीज सिटीज़ के अंदर, हिरोशिमा एंड नागासाकी के अंदर 1945 में। तो पर्ल हार्बर पर क्यों अटैक हुआ था? क्योंकि जापान पर्ल हार्बर पर अटैक करने से पहले 1941 में अटैक करने से पहले जो रिलेशंस थे वो बहुत ख़राब थे यूएस एंड जापान के। 1910 में जापान ने कोरिया को एनेक्स कर लिया था, 1937 में चाइना को इन्वेड किया था एंड मीन्स घंटियाँ बजने लग गई थी कि अब यूएस की बारी है एंड वेस्टर्न जो पावर्स थी वो जापान के जो एक्सपेंशनिस्ट एजेंडा थी उसको समझने लग गई थी। 1937, दिसंबर 1937 एंड जनवरी 1938 के बीच में एक एपिसोड हुआ जिसे कहा जाता है नानकिंग मैसेक्र या फिर रेप ऑफ नानकिंग। ये हुआ जहाँ पे जापानीज सोल्जर्स ने किल किया एंड रेप किया चाइनीज सिविलियंस एंड कॉम्बेटेंट्स को। जो जापानीज हिस्टोरियंस है उनका ये मानना है कि कोई भी anywhere that between the ten of thousands and two lakh Chinese were killed. तो यूएस जो था वो जापान के एग्रेशन के अगेंस्ट था इन चाइना एंड उन्होंने इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा दिए जापान के ऊपर एंड जापान जो था वो मीन्स डिपेंडेंट था इम्पोर्ट्स पर for oil and other natural resources, जिसकी वजह से उसने चाइना को इन्वेड किया एंड बाद में फ्रेंच इंडो चाइना जिसको आज वियतनाम, लाओस एंड कंबोडिया भी कहते हैं, तो मेजर चाइनीज़ इम्पोर्ट्स पोर्ट्स के ऊपर वो कंट्रोल करना चाहते थे ताकि जो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज है जैसे कि iron, rubber, tin and most importantly oil, उनके ऊपर उनका कंट्रोल हो सके। जुलाई 1941 में यूएस ने सीज कर दिया कि वो ऑयल नहीं सेंड करेंगे जापान को। जो नेगोशिएशंस थी वो एक हल नोट के साथ एंड हुई एंड जो फाइनल प्रपोजल था वो जापान को डिलीवर किया यूएस ने एंड यूएस जो थी वो चाहती थी कि जो जापान है वो चाइना से बाहर निकल जाए विदाउट एनी कंडीशंस। अल्टीमेटली जो नेगोशिएशन नेगोशिएशंस थी उससे कोई कॉन्क्रीट रिजल्ट्स तो नहीं हुआ, बल्कि जापान ने नवंबर 1941 के अंदर पर्ल हार्बर पर अपना जो टास्क था वो सेटअप कर लिया एंड जापान इस अटैक को प्रिवेंटिव मेजर मानता है अगेंस्ट द यूएस कि वो जापान के प्लान में इंटरफेयर ना करे। तो पर्ल हार्बर पर हुआ क्या था? तो सुबह के सात पचपन पर सेवन दिसंबर 1941 को 180 एयरक्राफ्ट थे इंपेरियल जापानीज नेवी के जिन्होंने यूएस नेवल बेस पर अटैक किया था पर्ल हार्बर पर on the island of Oahu in Hawaii. And जो बॉम्बिंग थी इसकी वजह से 2300 अमेरिकन्स जो थे उनकी डेथ हुई थी। एंड इसके साथ साथ जस्ट अ मिनट, तो इन्होंने जब अटैक किया था तो 2300 अमेरिकन्स की डेथ हुई थी। एंड जो बैटल शिप्स थी USS Arizona and USS Oklahoma, इनको भी डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। 160 सो जो पर्ल हार्बर अटैक था had failed in its objective to completely destroy the Pacific fleet. ये मैं आपको अभी मैप भी दिखाऊंगी। एंड जो जापानीज बॉम्बर्स थे वो ऑयल टैंक्स भी मिस्ड कर गए, एम्यूनिशन साइट्स भी एंड रिपेयर फैसिलिटीज़ भी। एंड एक भी यूएस एयरक्राफ्ट जो करियर था was present during the attack, मतलब एक भी प्रेजेंट नहीं था। जून 1942 में ये जो फेलियर था इसने बहुत मीन्स जापानीज़ को एक तरीके से हॉन्ट किया, डराया। एंड जो यूएस फोर्सेस थे उनकी मेजर विक्ट्री रही in the battle of Midway and जो टाइड ऑफ वॉर था इन द पैसिफिक। तो ये आप देख सकते हैं, ये आपका जापान है, ये आप देखेंगे ये आपका जापान है, दिस इज टोक्यो। एंड ये आपका रूट है जापानीज अटैक का जहाँ से इन्होंने अटैक किया था। एंड ये आपका पैसिफिक ओशियन है, यहाँ पर आप देखेंगे ओहू है एंड ये हवाई है, पर्ल हार्बर। ओके, सो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। Now we will read about sample registration system. तो sample registration system bulletin release किया है किसने? रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने। तो रजिस्ट्रेशन से ध्यान रखिए, रजिस्ट्रार। एंड ये डाटा जो है वो कलेक्ट किया गया है 2018 के लिए। तो अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। 2018 में जो नेशनल बर्थ रेट है वो 20 है, जबकि 1971 में 36.9 था, तो रिड्यूस हुआ है। सबसे बेस्ट एंड वर्स्ट किसका है? तो बर्थ रेट में सबसे आगे है बिहार, जबकि सबसे पीछे है अंडमान एंड निकोबार। ठीक है, तो आप ऐसे ध्यान रखिए, देखिए ए के बाद बी आता है ना, लेकिन उल्टा हो रहा है, बी पहले आ गया ए बाद में, तो बी पहले मीन्स बिहार पहले एंड अंडमान एंड निकोबार बाद में। बिहार का स्कोर है 26.2 एंड अंडमान एंड निकोबार का जो नंबर है दैट इज 11.2। एक बात और ध्यान रखिएगा कि रूरल एंड अर्बन के अंदर जो डिफरेंस है वो कम हुआ है। बर्थ रेट रूरल एरियाज में अभी भी हायर है as compare to urban areas. 11% decline भी हुआ है बर्थ रेट के अंदर, मीन्स 22.5 था 2009 में, वहीं 20 रहा 2018 के अंदर। रूरल एरियाज में भी डिक्लाइन हुआ है 24.1 से 21.6, अर्बन एरिया में 18.3 से 16.7। डेथ रेट देखते हैं तो 14.9 था 1971 में एंड 2018 में है 6.2। अब इसके अंदर भी देखिए सी एंड डी, ये सिंपल ध्यान रखना है, सी सबसे ज़्यादा डेथ रेट है छत्तीसगढ़ के अंदर एंड डी के अंदर सबसे कम, दैट इज दिल्ली।
रूरल एरियाज में जो डिक्लाइन है वो स्टीपर रहा। लास्ट डिकेड के अंदर जो डिकेड, अ, डेथ रेट था ऑल इंडिया लेवल पर वो 7.3 से 6.2 यानी कि कम हुआ। रूरल एरियाज में भी कम हुआ है, अर्बन में भी कम हुआ है। रूरल में कम हुआ है 7.8 से 6.7 एंड अर्बन एरियाज में कम हुआ है 5.8 से 5.1। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट 32 है यानी कि 1/4 एज कंपेयर टू 1971, क्योंकि 1971 में था ये 129। अब इसका कैसे ध्यान रखिएगा, देखिए सब मतलब लिंक्ड है। एम एन तो एम से मॉर्टेलिटी, एम से एम एन, तो एम से है आपका मध्य प्रदेश सबसे worst infant mortality rate and N से है नागालैंड सबसे बेस्ट, तो इनका नंबर है 48 एंड 4। तो लास्ट 10 इयर्स के अंदर आईएमआर के अंदर डिक्लाइन भी हुआ, 35% डिक्लाइन हुआ है रूरल एरियाज में and 32% in urban areas. And जो आईएमआर है वो ऑल इंडिया लेवल पर भी डिक्लाइन हुआ है 50 से 32। तो एसआरएस है क्या? ये एक डेमोग्राफिक सर्वे करता है, एनुअल एस्टिमेट्स पता चलते हैं। अभी हमने देखा इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट हमें पता चला, birth rate, death rate, fertility, mortality indicators national level पर भी एंड सब नेशनल लेवल्स पर भी। सो, इसे registrar general of India conduct करते हैं। फ्यू स्टेट्स के अंदर करते थे पहले तो 1964-65 में, लेकिन इसके बाद 69-70 में ये फुल्ली ऑपरेशनल हो गया। तो बर्थ डेथ्स देखते हैं, ठीक है, रेजिडेंट पार्ट टाइम एन्यूमरेटर्स होते हैं, एन्यूमरेटर्स में जो डाटा कलेक्ट करते हैं, ज़्यादातर इनमें आंगनवाड़ी वर्कर्स, टीचर्स होते हैं। एंड रेट्रोस्पेक्टिव सर्वे भी होता है हर छः महीने बाद by S R S supervisors, means इनके जो सुपरवाइजर्स होते हैं वो भी दोबारा से चेक करके, अ, मीन्स दोबारा से जाके डाटा कलेक्ट करते हैं, जो भी डाटा ऑब्टेन होता है वो फिर मैच कर लिया जाता है। Now garbage free star rating for the services, तो हाउसिंग देखिए ऐसे ध्यान रखिए कि हमारा जो हाउस है वो गार्बेज फ्री होना चाहिए ना, तो housing and urban affairs ministry ने अनाउंस किए हैं रिजल्ट्स किसके, गार्बेज फ्री स्टार रेटिंग के सिटीज़ के लिए। 141 सिटीज़ को रेट किया गया एंड सिर्फ 6 ही हैं जो 5 स्टार हैं, 65 हैं जो 3 स्टार हैं, 70 हैं जो 1 स्टार हैं। अब 6 सिटीज़ के नाम ध्यान रखिएगा जिनको 5 स्टार मिला है, अंबिकापुर, सूरत, राजकोट, मैसूरू, इंदौर एंड नवी मुंबई, ठीक है। देन ये भी आप थोड़ा सा 3 स्टार को भी देख लीजिए, इतना ध्यान नहीं रखना है, लेकिन 3 स्टार के अंदर है आपका करनाल, न्यू दिल्ली, तिरुपति, विजयवाड़ा, चंडीगढ़, भिलाई नगर, अहमदाबाद। एंड आपका जो 1 स्टार है, 1 स्टार ध्यान रखिए Delhi, Vadodara and Rohtak. Now star rating initiative क्या है, इसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था जनवरी 2018 के अंदर, ताकि एक मैकेनिज्म मिले सिटीज़ को गार्बेज फ्री स्टेटस देने के लिए, कहाँ पर हाई डिग्री ऑफ क्लीनलीनेस है। एंड ये जो प्रोटोकॉल है ये यूज़ करते हैं कुछ कंपोनेंट्स जैसे कि ड्रेन्स एंड वाटर बॉडीज़ का क्लीनलीनेस कितना है, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट कर रहे हैं या नहीं, कंस्ट्रक्शन को मैनेज कर रहे हैं, डिमोलिशन वेस्ट कर रहे हैं या नहीं, because these are the essential drivers अगर हमें गार्बेज फ्री सिटीज़ चाहिए। एंड ये इनिशिएटिव है under the Swachh Bharat mission urban, एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट भी इसको बनाने की कोशिश की जा रही है।
जो रेटिंग्स हैं वो कैसे दी जाती हैं, तो जो स्टार रेटिंग्स हैं वो self assessment and self verification के थ्रू दी जाती है। इसके अंदर सिटीजन ग्रुप्स होते हैं जो कि ट्रांसपेरेंट सिस्टम फॉलो करते हैं सेल्फ डिक्लेरे-, सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए। एंड फिर सेल्फ मीन्स जैसे कोई अपने आप को खुद बोलेगा कि भाई हमारी जो सिटी है वो सबसे अच्छी है, तो फिर थर्ड पार्टी एजेंसी आएगी जो इसे ministry of housing and urban affairs appoint करते हैं, फिर वो आके चेक करेंगे कि आप जो कह रहे हैं वो सही भी है या फिर नहीं है। तो अब इसका फ़ायदा क्या होगा, तो इन सिटीज़ का जो परफॉर्मेंस है under the star rating protocol ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो स्वच्छ सर्वेक्षण होता है उसके लिए मींस फाइनल असेसमेंट के लिए वेटेज दी जाती है, मिनिमम स्टैंडर्ड्स इंश्योर किए जाते हैं सैनिटेशन के, एंड ईजी जो प्रोसेस है वो अपनाई जाती है ताकि सिटीज़ को और हेल्प की जा सके so that they can improve their overall cleanliness. तो सफाई से रिलेटेड है। नाउ कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट जियो फिजिकल फिनोमिना जैसे कि earthquake, tsunami, volcanic activity, cyclone. कुछ जोग्राफिकल फीचर्स देखेंगे, उनकी लोकेशन देखेंगे, क्या चेंजेस आए हैं जोग्राफिकल फीचर्स के अंदर, फ्लोरा फोना के अंदर, एंड इफेक्ट भी देखेंगे इन चेंजेस का। तो hotter oceans spawn super cyclones, तो आप सभी को पता होगा सुपर साइक्लोन एम्फान आया था वेस्ट बंगाल के अंदर एंड ये स्ट्रॉन्गेस्ट स्टॉर्म रहा मीन सुपर साइक्लोन की कैटेगरी में 1999 से बे ऑफ बंगाल के अंदर। एंड इसने जो पैरादीप है, पैरादीप आपको पता होगा पोर्ट भी है वहाँ पर, उड़ीसा के अंदर उसको बिल्कुल ख़राब कर दिया। जो साइक्लोन एम मीन्स पोर्ट को नहीं ख़राब किया, पैरादीप को रैवेज किया है। ओके, यहाँ पे पोर्ट नाम नहीं लिखा हुआ है, मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ कि पैरादीप पोर्ट भी है। जो साइक्लोन अम्फान है, सो साइक्लोन एम्फन जो है वो कैटेगरी वन साइक्लोन से लेके कैटेगरी फाइव तक इंटेंसीफाई किया एटीन आवर्स के अंदर ही, मीन्स एक अनयूजुअली क्विक इवोल्यूशन था। एंड क्या क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं साइक्लोन्स के लिए बे ऑफ बंगाल में, तो ये इंपॉर्टेंट है। जब नॉर्मल टेम्परेचर से टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है बे ऑफ बंगाल के अंदर तो सुपर साइक्लोन्स आते हैं। एंड लॉकडाउन ने भी कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली रोल प्ले इसके अंदर किया है साइक्लोन लाने में। कैसे? देखिए, साइक्लोन्स को एनर्जी मिलती है हीट से एंड मॉइस्चर से। जो वार्म ओशियन सर्फेसेज होते हैं, मीन जब ओशियन के ऊपर का जो पानी होता है वो बहुत गर्म हो जाता है, तो जो उसमें जो, जो हीट एंड जो मॉइस्चर होती है तो उससे जो साइक्लोन्स होते हैं उन्हें एनर्जी मिलती है। एंड इस साल बे ऑफ बंगाल के अंदर जो समर टेम्परेचर है, posted record summer temperature of fall out, क्योंकि रिसर्चर्स ने वार्न भी किया था कि जो फॉसिल फ्यूल एमिशंस हो रहे हैं एंड उससे ग्लोबल वार्मिंग होती है एंड ओशियंस भी हीट अप होते हैं। तो एक तो ये रीज़न है कि वार्म ओशियन सर्फेसेस की वजह से। दूसरा रीज़न है लॉकडाउन इम्पैक्ट, क्योंकि पर्टिकुलेट मैटर एमिशंस, लोग जो थे वो घर के अंदर थे, ज़्यादा जो पर्टिकुलेट मैटर है उसको नहीं, मीन्स इंक्रीज कर पाए तो वो रिड्यूस हो गए। रिड्यूस हुए तो एरोसोल्स कम हो गए, जैसे कि ब्लैक कार्बन वगैरह, उससे जो मीन्स जो सनलाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं and heat away from the surface, तो वो कम हो गए, तो उससे जो हीट थी वो और ज़्यादा बढ़ गई। नाउ कुछ फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं for the origin of cyclones in Bay of Bengal, तो ये आप ध्यान रखिएगा। बे ऑफ बंगाल में साइक्लोन कब कब आएगा? जब सी का जो सरफेस होगा उसका टेम्परेचर 27 डिग्री से ज़्यादा हो जाए। दूसरा, कोरियोलिस फोर्स की वजह से ये इनफ होता है एक साइक्लोनिक वॉर्टेक्स को क्रिएट करने के लिए। इनके जो टर्म्स हैं अगर आपको ये और डिटेल में पढ़नी है तो आप ज्योग्राफी ज़रूर पढ़ें, इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास की गोचिंग लियोंग आप पढ़ सकते हैं। देन जो विंड स्पीड होती है वर्टिकल वाली, हॉरिजॉन्टल वाली नहीं वर्टिकल वाली, जब उसके अंदर छोटे छोटे वेरिएशंस आए, जब लो प्रेशर एरिया जो है वो कमज़ोर हो जाए एंड उसकी वजह से लो लेवल साइक्लोनिक सर्कुलेशन बने, अपर डाइवर्जेंस हो from the sea level system. तो ये कुछ टर्म्स हैं, ये एक बार आप अच्छे से रीड कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, जो अरेबियन सी है उसके अंदर बे ऑफ बंगाल के कंपैरिजन में जो साइक्लोन्स होते हैं वो कम आते हैं। तो उनके रीजंस देखिए, जो यहाँ के रीजंस हैं वो या वहाँ पर कम भी लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन और भी पॉइंट्स देखते हैं। टेम्परेचर, तो बे ऑफ बंगाल अभी मैंने आपको बताया ज़्यादा हॉट है as compare to Arabian Sea. वहाँ का जो हॉट वाटर टेम्परेचर है वो एक कारण है साइक्लोन के बनने का एंड उनके इंटेंसिफाई होने का। दूसरा रीज़न है सैलिनिटी। जो अरेबियन सी है वो मीन्स थोड़ा खारा ज़्यादा है, उसके अंदर सैलिनिटी ज़्यादा है बे ऑफ बंगाल से। तो ध्यान रखिए, देखिए ए पहले आता है ना एंड बी बाद में आता है, तो ए से Arabian Sea, Bay of Bengal, तो अरेबियन सी जो है वो बड़ा है किसमें, सैलिनिटी में, उसके अंदर सैलिनिटी ज़्यादा है। तो सैलिनिटी ज़्यादा है, it is easier to heat and simultaneously evaporate water having lower salinity. तो बे ऑफ बंगाल के अंदर कम सैलिनिटी हो गई, तो जब कम सैलिनिटी होती है तो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है एंड पानी भी इवेपोरेट होता रहता है। लोकेशन, जो टाइफून्स हैं, then third reason is location. जो टाइफून्स ओरिजिनेट होते हैं पैसिफिक ओशियन में वो इन्फ्लुएंस करते हैं बे ऑफ बंगाल के साइक्लोन्स को भी, ठीक है, लेकिन अरेबियन सी के साइक्लोन्स को इन्फ्लुएंस नहीं करते। इसके लिए आप वर्ल्ड मैप ज़रूर देख लीजिएगा कि पैसिफिक ओशियन के जो पास है वो बे ऑफ बंगाल है, अरेबियन सी जो है वो दूर है। Then movement, IMD cyclones जो ओरिजिनेट होते हैं, मीन्स आईएमडी के अकॉर्डिंग जो साइक्लोन्स अरेबियन सी में ओरिजिनेट होते हैं वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ मूव करते हैं, ठीक है, तो वो इंडिया मेनलैंड से दूर जाएंगे। एंड जो बे ऑफ बंगाल है वो हायर रेनफॉल रिसीव करती है एंड कंटिन्यूसली उसमें गंगा एंड ब्रह्मपुत्र का फ्रेश वाटर आता है, तो अगेन उसके अंदर सैलिनिटी कम हो जाती है, सरफेस वाटर बार बार रिफ्रेश होता रहता है, जिसकी वजह से इम्पॉसिबल हो जाता है वार्म वाटर के लिए कि वो कूलर वाटर जो बिलो है उसके साथ मिक्स हो and making it ideal for a depression. तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ सकता है मेंस में। ये आप देख सकते हैं, थोड़ा अपने भी दिमाग की जो बल्ब है वो आपको जलाना है, ठीक है। And now we will read about G S two.
So source of revenue for the states, तो हाई लॉसेज इनकरिंग करने के बाद पैंडमिक कोरोना की वजह से जो दिल्ली और आंध्र प्रदेश हैं वो 70 से लेके 75% एडिशनल फ़ी लगाने जा रहे हैं लिक्वर परचेजेस पर। तो आपने भी देखा होगा टीवी के अंदर कि कितनी लंबी लंबी लाइनें लगी हैं। ओके, एंड जो सेल है इसका मैन्युफैक्चर है वो मेजर सोर्स ऑफ रिवेन्यू है स्टेट्स के लिए। अगर वो इसके ऊपर बैन कर देते हैं तो इससे जो रिवेन्यू है सरकार का वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो एक्साइज ड्यूटी कैसे लगाई जाती है, कैसे कलेक्ट की जाती है? एक्साइज ड्यूटी एक इनडायरेक्ट टैक्स है जो कि गवर्नमेंट लगाता है उन गुड्स पर जो कि इंडिया में ही मैन्युफैक्चर हुए हों, एंड फिर उसे कंपेयर करता है कस्टम ड्यूटी से जो कि इम्पोर्टेड आइटम्स पे लगाया जाता है। तो एक्साइज ड्यूटी वो टैक्स अमाउंट है जो कि फाइनल सेलिंग प्राइस में इंक्लूडेड होती है। So it is a tax जो कि गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग पर लगता है and the goods do not have to be sold for the excise duty to be collected. मतलब उसे बेचने की ज़रूरत नहीं है, आपको जो फाइनल प्राइस होगा उस पर लग जाएगा। नाउ कौन लगाता है? तो इसे स्टेट गवर्नमेंट लगाती हैं एंड जो स्टेट एक्साइज ड्यूटी है अल्कोहल की वो second and third largest contributor है स्टेट के ओन टैक्स रिवेन्यू का। 10 से लेके 15% का जो टैक्स रिसिप्ट्स हैं वो इन्हीं से आता है। जो लाइसेंसेज हैं अल्कोहल सेल करने के, फ़ाइन के, अल्कोहल प्रोडक्ट्स को कॉन्फिस्केट करने के, वो भी स्टेट्स के खाते में जमा होते हैं। क्या अल्कोहल जीएसटी के परव्यू में नहीं आता? तो अल्कोहल जीएसटी के परव्यू में नहीं आता, अल्कोहल को जीएसटी से एग्जेम्प्ट किया गया है। एंड ये जो रिक्वेस्ट थी ये स्टेट गवर्नमेंट ने रखी थी जब टैक्स रिफॉर्म जो था वो पूरी कंट्री में इम्प्लीमेंट किया जा रहा था। और भी कुछ आइटम्स हैं जो कि जीएसटी के अंदर नहीं आते, जैसे कि लैंड, इलेक्ट्रिसिटी, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जैसे कि petrol, diesel and diesel and aviation turbine fuel fuel. Now what is their income from excise on liquor? तो ये माना जाता है कि 29 states and union territories total 1.76 trillion rupees इकट्ठे करते हैं एक्साइज ड्यूटी ऑन लिक्विड 2019-2020 में किया है। ये 2018-19 से 16.5% हायर था। जो मंथली कलेक्शन था 2019-20 का वो था 15,000 करोड़, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा। एंड जो प्री कोरोना वायरस प्रोजेक्शन है वॉज इवन हायर। सो इस वजह से ये सब आपको देखने को मिलता है न्यूज़ के अंदर भी। What are the other sources of revenue? तो टैक्स रिवेन्यू होती है, नॉन टैक्स रिवेन्यू होती है। टैक्स रिवेन्यू के अंदर एक स्टेट का खुद का टैक्स रेवेन्यू होता है, एक दूसरा जो उन्हें सेंट्रल टैक्सेस में शेयर मिलता है। जो खुद का टैक्स रेवेन्यू होता है स्टेट का वो क्या होता है, जैसे कि इनकम्स, जैसे प्रोफेशंस पर, ट्रेड्स पर, कॉलिंग्स पर, अनएम्प्लॉयमेंट पर, देन प्रॉपर्टी, कैपिटल ट्रांजेक्शन्स पर, जिसके अंदर आपकी रेवेन्यू, स्टैम्प्स, रजिस्ट्रेशन फीस आती है, अर्बन इमूवेबल प्रॉपर्टी टैक्स आता है। Then taxes on commodities and services जैसे कि sales tax, state sales tax, central sales tax, surcharge on sales tax, receipts of turnover tax, other receipts and state excise.
Now non tax revenue क्या है, तो इसको कलेक्ट करती है गवर्नमेंट ताकि गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोवाइड किया जा सके। तो इसको आप एक बार बड़ा करके दिखा देती हूँ मैं आपको कि स्टेट्स को रिसोर्सेज कैसे मिलते हैं। तो नॉन टैक्स रेवेन्यू है आठ परसेंट, टैक्स रेवेन्यू खुद का है फोर्टी सिक्स, सेंट्रल में शेयर है twenty six percent and grants मिलते हैं ट्वेंटी परसेंट। तो थोड़ा सा अगर प्री क्लियर होगा तो मेंस में आप आंसर राइटिंग के अंदर इन पॉइंट्स को लिख सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन आता है तो। What is Darbar move in Jammu and Kashmir all about? तो जम्मू एंड कश्मीर के हाई कोर्ट ने centre and union territory administration को कहा कि दरबार मूव के कंटिन्यूएशन के बारे में वो फाइनल कॉल दें, जो कि एक 148 ईयर ओल्ड प्रैक्टिस है कि कैपिटल्स को शिफ्ट करना annually between Srinagar and Jammu. तो इसको थोड़ा और समझते हैं। दरबार मूव एक ओल्ड प्रैक्टिस है जो कि गवर्नमेंट करती थी, छः महीने में श्रीनगर में रहते थे, छः महीने जम्मू में रहते थे। ये जो प्रैक्टिस थी ये स्टार्ट की थी उन्नीसवीं सेंचुरी में रणबीर सिंह ने, जो कि महाराजा थे जम्मू एंड कश्मीर के। ये अपनी कैपिटल को शिफ्ट करते रहते थे, श्रीनगर में चले जाते थे जम्मू मतलब समर में, एंड विंटर में आ जाते थे जम्मू के अंदर, ताकि जो एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस होती हैं इन प्लेसेस में उससे ये बच सकें। गवर्नमेंट जो है वो फंक्शन करती थी श्रीनगर में, जो कि समर कैपिटल थी, अक्टूबर तक, क्योंकि गर्मी है ना तो अक्टूबर में वहाँ तक रहेंगे। फिर जम्मू में चले जाते थे winter capital, okay, first week of November के अंदर। काफ़ी सारे ट्रक्स जो होते थे उनके अंदर फर्नीचर, ऑफिस फाइल्स, कंप्यूटर्स ये सब लेकर जाते थे। जो रीजनल पार्टीज़ हैं जम्मू एंड कश्मीर की, वो कहती हैं कि इस प्रैक्टिस को कंटिन्यू करके रखना चाहिए ताकि जो लिंग्विस्टिक एंड जो कल्चर रिलीजन रीजन है जम्मू एंड कश्मीर का, उसको इंटीग्रेट करके रखा जा सके। क्रिटिसिज्म क्या है? इससे बहुत टाइम, बहुत एफर्ट, बहुत एनर्जी लगती है। सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए भी ये बहुत मींस टैक्सिंग है, मींस उनके लिए भी बहुत प्रॉब्लमेटिक है। इनएफिशिएंसी भी होती है, गवर्नेंस की भी कमी आती है, जस्टिस डिस्पेंसेशन पर भी फ़र्क पड़ता है एंड इससे जस्टिस डिले भी होता है, क्योंकि जो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स होते हैं वो ईजिली अवेलेबल नहीं होते, क्योंकि सब एक जगह ले गए हो आप छः महीने के लिए। जो वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो रिसोर्सेज हैं यूनियन टेरिटरीज़ के, जो इंपॉर्टेंट एंड जो सेंसिटिव गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो भी रिस्क में आ जाते हैं, क्योंकि जम्मू एंड श्रीनगर के बीच में 300 किलोमीटर का रास्ता है। हाई कोर्ट का क्या कहना है? हाई कोर्ट ने कहा कि जो रिपोर्ट है अगर इसको रैशनलाइज्ड कर दें प्रैक्टिस को, तो थोड़ा बहुत पैसा, रिसोर्सेज बच सकते हैं, जिससे वेलफेयर एंड डेवलपमेंट हो पाएगी यूनियन टेरिटरी की, एंड वहाँ का कल्चर भी प्रोटेक्ट हो जाएगा, प्रोपेगेट भी हो जाएगा एंड हेरिटेज भी बच जाएगा। तो ये सब पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। Now we will read about cooperative banks come under SARFAESI Act Supreme Court. Supreme Court ने कहा कि जितने भी कोऑपरेटिव बैंक्स हैं जो उन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हों which are related to banking, वो सब बैंकिंग कंपनी के एम्बिट के अंदर आते हैं एंड पार्लियामेंट के पास लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस है कि वो आ, मतलब बताए कि किस तरीके से लोन की रिकवरी हो अंडर द सरफेसी एक्ट। अब ये इशू क्यों सामने आया है? क्योंकि जो जजमेंट है वो सामने आई क्योंकि सेवरल कॉन्फ्लिक्टिंग डिसीजंस थे जो हाई कोर्ट्स ने दिए।
जैसे कि कोऑपरेटिव बैंक्स जो हैं वो बैंक्स कहलाए जाते हैं under the banking regulation act of 1949। दूसरा, जब पार्लियामेंट है उसकी लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस होती है कि वो इन फाइनेंशियल एसेट्स को रेगुलेट करे। कोर्ट ने क्या कहा, एक फाइव जज बेंच बैठी, उन्होंने कहा कि जो बैंकिंग है वो कोई पर्टिकुलर डेफिनेशन तक कन्फाइंड नहीं है जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में लिखी गई है, बल्कि एंट्री 45 जो है लिस्ट 1 उसमें भी इनकॉर्पोरेटेड है। ये जो डिसीजन है ये रस्तम, रुस्तम कवसजी कूपर 1970 वर्डिक्ट में दिया गया था, जहाँ पे कोई भी ऐसी शंका नहीं बची थी कि जो बैंकिंग कोऑपरेटिव बैंक करते हैं वो 45 लिस्ट के अंदर भी आएँगे। तो कोऑपरेटिव बैंक्स जो हैं वो सरफेसी एक्ट के सेक्शन 2 सबसेक्शन 1 सबसेक्शन सी के अंदर भी आएँगे एंड जो रिकवरी होगी वो भी यहाँ पर अप्लाई होगी। अब सरफेसी एक्ट क्या है, that is securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act 2002। इसके थ्रू बैंक्स एंड जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो अपनी प्रॉपर्टी को ऑक्शन कर सकते हैं जब बोरोवर्स लोन को रीपे ना कर पाएँ। ठीक है, तो मीन्स वो आपकी ज़मीन को या किसी भी चीज़ को नीलाम कर सकते हैं, चाहे वो रेजिडेंशियल हो चाहे कमर्शियल हो। तो बैंक जो है वो अपने नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को कम करने के लिए, रिकवरी करने के लिए, रिकंस्ट्रक्शन करने के लिए उन प्रॉपर्टीज़ का ऑक्शन कर सकते हैं। ये सिक्योर लोन्स के अगेंस्ट ही हो सकती है एंड ये, ये भी प्रमोट करते हैं कि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज भी बनाई जाएं, एसेट सिक्योरिटाइजेशन कंपनीज भी बनाई जाएं, ताकि एनपीए के साथ भी डील किया जा सके। आरबीआई रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 31 मार्च 2018 को 1551 अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स थे, 96612 रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स थे 2017 में, जो कि 65.8% एसेट साइज को इंक्लूड करते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स का। अभी हमने रिसेंट क्राइसिस भी देखे Punjab and Maharashtra cooperative bank की, एंड किस तरीके से जो लैंडर्स थे वो एक्सपोज्ड किया उन्होंने कि कोऑपरेटिव बैंक्स कितने वल्नरेबल हैं। एंड सेंट्रल बैंक उसने उसके बाद क्या किया, लैंडर्स के बोर्ड को काफ़ी जो सेवरल इरेगुलरिटीज़ थी जिनको कवर नहीं किया गया था उसको सुपरसीड किया। रिकॉग्नाइज करना कि कोऑपरेटिव बैंक्स की भी सरफेसी राइट्स हैं, तो इससे जो कोऑपरेटिव्स होंगे उनको बेटर कंट्रोल मिलेगा डिफॉल्ट्स पर भी एंड नेगोशिएशन टेबल पर भी with defaulters. Now we will read about Supreme Court four G internet order. तो सुप्रीम कोर्ट ने 11 मई को रिफ्यूज़ कर दिया कि यूनियन टेरिटरी जम्मू एंड कश्मीर में फोर जी इंटरनेट नहीं आएगा, लेकिन कोर्ट ने ऑर्डर किया है सेंटर को एंड जम्मू कश्मीर को कि वो एक कमेटी बनाए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से and Jammu and Kashmir union territory administration से कि वो इसको थोड़ा देखें। ये जो हाई पावर कमेटी होगी ये देखेगी कि पिटिशनर्स आखिर चाहते क्या हैं। तो इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस क्या हैं कि एक तो national security and human rights को बैलेंस करना है, क्योंकि और पैंडमिक भी है, हार्डशिप्स भी चल रहे हैं, तो ये अर्लियर डिसीजन भी ध्यान रखिएगा अनुराधा भासिन केस का, यहाँ पे ऑर्डर किया गया था कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, अ, जो रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं उनका रिव्यू किया जाए। बैकग्राउंड क्या है, अगस्त 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने जो जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था आर्टिकल 370 उसे रिवोक कर दिया था एंड जो सर्विसेज थी वो पार्शली रिस्टोर हुई एंड इंटरनेट स्पीड 2G तक ही रखी गई। फिर एक प्ले फाइल हुआ, फाउंडेशन फॉर मीडिया प्रोफेशनल्स ने किया कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर हाई इंटरनेट स्पीड दीजिए, लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेशन था उन्होंने 4G services देने से मना कर दिया। ठीक है, अब इन्होंने ये जस्टिफाई किया है कि हम कंट्री की सॉवरेनिटी, इंटेग्रिटी एंड सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। क्रिटिसाइज़ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये फंडामेंटल राइट को एब्रोगेट करती है, सेवन मिलियन लोगों की लाइफ को पैरालाइज करती है, शटडाउन करना business, trade and common people की लाइफ को अफेक्ट करता है। तो क्या प्रोसीजर है जो गवर्नमेंट को फॉलो करना चाहिए इंटरनेट सर्विसेज को सस्पेंड करने के लिए? तो इसका आपके लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2002 है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 है, टेलीग्राफ एक्ट 1885 है, जो कि बताता है कि इंटरनेट सर्विसेज को सस्पेंड किया जा सकता है। 2017 से पहले जो भी इंटरनेट सस्पेंशन ऑर्डर्स थे वो सेक्शन 144 ऑफ सीआरपीसी के अंदर इशू किए जाते थे, लेकिन 2017 से ही सेंट्रल गवर्नमेंट ने temporary suspension of telecom services rules telegraph act के अंदर लेकर आए ताकि इंटरनेट का सस्पेंशन को गवर्न किया जा सके। तो section 5 sub section 2 of Indian telegraph act ये बताता है कि sovereignty and integrity of India के लिए इंटरनेट सर्विसेज को सस्पेंड किया जा सकता है। अनुराधा भासिन केस देखेंगे 2020 का, तो कोर्ट ने डिक्लेयर किया कि फ्रीडम है बोलने की, एक्सप्रेस करने की, किसी भी प्रोफेशन को, ट्रेड, बिजनेस, ऑक्यूपेशन को प्रैक्टिस करने की, एंड जो मीडियम ऑफ इंटरनेट है वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन एंजॉय करता है under article 19 subsection 1 subsection A and G respectively. तो 19 सेक्शन को ये थोड़ा बहुत वॉयलेट करता है एंड प्रोपोर्शनैलिटी को टेस्ट करना होगा। Now death penalty sentencing in trial courts, तो ये एक रिपोर्ट है रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के लेकर आई, project 39 A of national law university Delhi. इस स्टडी के अंदर ये पाया गया कि थ्री स्टेट्स में 215 जजमेंट्स ऐसी हैं जिन्होंने डेथ सेंटेंस दिए 2000 से 2015 के बीच में, जिसमें सबसे ज़्यादा है महाराष्ट्र से 90, देन मध्य प्रदेश से 82, देन दिल्ली से 43। तो एम मैम, मैम से ध्यान रखिए, मैम जो होती हैं वो बहुत पनिशमेंट देती हैं ना, तो एम से मध्य प्रदेश, ए से, सॉरी मैम नहीं है, it is M D M, ठीक है। तो आप डी एम से ध्यान रख लीजिए, हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बन सकते हैं ना अगर हमारा आई ए एस का एग्जाम क्लियर हो गया तो। D M Delhi, Maharashtra and Madhya Pradesh. की फाइंडिंग्स क्या रही, जो शॉक है, जो इम्पैक्ट है क्राइम का, वो मेजर रीज़न है for the trial courts in Delhi by imposing death sentences on convicts. जो स्टडी है उन्होंने रिवील किया कि जो ट्रायल कोर्ट्स हैं वो नॉन कंप्लायंस हैं विद द सेंटेंसिंग फ्रेमवर्क जो कि सुप्रीम कोर्ट ने 1980 जजमेंट में Bachan Singh versus state of Punjab के अंदर दिया था।
43 केसेस जो दिल्ली के अंदर पाए गए 2000 से 2015 के बीच में, तो ट्रायल कोर्ट्स ने इन्वोक की impact of crime on society's collective conscience in 31 cases. Madhya Pradesh के अंदर स्टेट गवर्नमेंट ने कहा कि 43% केसेस, मतलब 35 आउट ऑफ 82 ये आपके किसमें है, मध्य प्रदेश के अंदर, जबकि महाराष्ट्र के अंदर 51% दैट इज 46 ऑफ 90 केसेस, मतलब सेम ग्राउंड। Now collective conscience पर है ये, तो कलेक्टिव कॉन्साइंस होता क्या है? तो ये एक फंडामेंटल सोशोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है जहाँ पे आप कुछ अपने बिलीफ्स, कुछ अपने आइडियाज़, एटीट्यूड्स, नॉलेज एक जैसे ग्रुप, एक जैसी सोसाइटी के कॉमन होते हैं। तो कलेक्टिव कॉन्साइंस ऑफ सोसाइटी जो है वो ग्राउंड माना जाता है कि भाई डेथ पेनल्टी मत दीजिए। ये सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार यूज़ किया था 1983 जजमेंट में in Machhi Singh versus state of Punjab. उस केस के अंदर कहा गया कि जो कलेक्टिव कॉन्साइंस ऑफ सोसाइटी है वो शॉक्ड होगी एंड इट विल एक्सपेक्ट कि जो होल्डर्स हों जुडिशियल पावर सेंट्रल के टू इन्फ्लिक्ट डेथ पेनल्टी। लेकिन इसको मोस्ट फेमसली यूज़ किया टॉप कोर्ट ने इन 2005 जजमेंट इन पार्लियामेंट अटैक केस, जहाँ पे कैपिटल पनिशमेंट दी गई टू कन्विक्ट अफजल गुरु। नाउ जो कलेक्टिव कंसाइंस है वो एंडोर्समेंट भी उस मीन्स उसको मिलता है जब 2017 का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया इन दिसंबर 2012, निर्भया का जो केस था Delhi gangrape case of Mukesh versus state of national capital territory of Delhi. Bachan Singh के केस में क्या हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने फॉर्मुलेट किया था सेंटेंसिंग फ्रेमवर्क को एंड कहा था कि ये ज़रूरत ज़रूरी है कि मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस, एग्रीगेटिव सर्कमस्टांसेस को भी वेटेज दिया जाए, ऑफेंस का, ऑफेंडर को भी, कि देखने के लिए कि जो पर्सन है क्या उसको डेथ देनी चाहिए या लाइफ इम्प्रिजनमेंट देनी चाहिए। तो बच्चन सिंह जजमेंट के अकॉर्डिंग अगर कोई डेथ सेंटेंस के लिए एलिजिबल है तो मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस को ओवर आउटवे करना होगा। ठीक है, तो ये बस हम इतना ही करेंगे। Now we will read about ये रिकमेंडेशन इसके अंदर लॉ कमीशन की ध्यान रखिएगा। लॉ कमीशन ने 2015 में जो मतलब हेड थे उसके जस्टिस एपी शाह, तो उन्होंने कहा था कि कैपिटल पनिशमेंट को बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। एंड दूसरी कंट्रीज़ भी हैं जैसे कि Iran, Iraq, Saudi Arabia, China. And nine two thousand fourteen तक 98 कंट्रीज़ हैं जिन्होंने डेथ पेनल्टीज़ को पूरा अबॉलिश कर दिया है। नालसा हम कई बार कर चुके हैं, we don't need to read it again, बस हाईलाइट्स आप ध्यान रखेंगे कि 45,529 प्रिजनर्स एंड 16,391 उनको पेरोल पे छोड़ा गया due to Covid nineteen pandemic. And सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट नंबर थे अंडर ट्रायल प्रिजनर्स के वो थे यूपी के अंदर डबल नाइन डबल सेवन, देन इसके बाद राजस्थान में five four six zero, then Tamil Nadu में four five four seven, then Punjab में three six nine eight, then Maharashtra में thirty four hundred. One three three nine prisoners prisons हैं, मीन्स जेल हैं जिनके अंदर four lakh sixty six thousand eighty four inmates and जो रेट ऑफ ऑक्यूपेशन है, ऑक्यूपेंसी है वो वन वन सेवन पॉइंट सिक्स है। तो फिजिकल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए किया गया। नालसा एक्ट 1987 में आया था, ये ध्यान रखिएगा। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इसके पैट्रॉन इन चीफ होते हैं। सीनियर मोस्ट जो जज होते हैं वो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन होते हैं। ये लोक अदालत ऑर्गेनाइज करते हैं।
एंड कैटेगरीज आइडेंटिफाई करते हैं एक्सक्लूडेड ग्रुप्स एंड मार्जिनलाइज्ड के लिए फ्री लीगल एड प्रोवाइड करते हैं। तो ये हम ऑलरेडी कई बार कर चुके हैं। देन एनजेक भी हम कई बार कर चुके हैं, we don't read in need to read it again. Okay, so thank you so much. 30 parliamentary standing committees भी हमने कई बार कर ली हैं, तो thank you so much. And हम इसका जस्ट अ मिनट, जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है उसका ये ज़रूर देख लीजिए कि जो वाइस प्रेसिडेंट है इंडिया के एंड जो चेयरमैन है राज्यसभा के श्री एम वेंकैया नायडू, उन्होंने एक मीटिंग की लोकसभा स्पीकर श्री ओम बिरला के साथ कि किस तरीके से जो मीटिंग्स है वो अपना काम करें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। तो अगर आपने सभी वीडियोस देखी होंगी तो आप ज़रूर मतलब आपको पता चल रहा होगा कि हाँ ये टॉपिक्स हम कर चुके हैं। अगर फिर भी किसी को डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिएगा, मैं आपको किसी भी वीडियो के अंदर ये दोबारा से एक्सप्लेन कर दूंगी। Okay, thank you so much. Video I know काफ़ी दिनों के बाद आई है, बट अब कंटिन्यूटी में आएगी क्योंकि मेके करंट अफेयर्स अभी अपलोड हुए तो मैंने वीडियोस बनाना शुरू कर दी। ओके, एंड इसके साथ साथ मैं योजना भी कराऊंगी, बट वो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है। सो मेन फोकस अभी प्रीलिम्स के लिए है, बट जैसे जैसे बीच में टाइम मिलेगा उसकी वीडियोज़ भी अपलोड होती रहेंगी। So thank you.